असलाम लेंकुम एबरीवन वेलकम टो माई यूटिव चैनल उमीद करते हूं कि आप सब ठीक होंगे और मज़े में होंगे जी और यहां पर आज मैं आई हूं संडे मार्की जोके है पिशावर मोर पे इसलामबाद में और यहां पर माईधी जूतो के सेक्शन में और गेट न आप जाते हैं और आप आपनी यह देखना है कि आप किस दिन जा रहे हैं किस टाइम से जा रहे हैं फॉर एक्जामपल कि अगर आप जाते हैं संडे वाले दिन सुबह के टाइम में तो आपको बार गेनिंग बूल जाएं कि आप अच्छी कर सकेंगे क्योंकि वहां पर चीज अच्छी मिल जाती है एंड सेम विद डेज है कि अगर आप त्यूजडे को जाते हैं तो आपको चीज़े फिर थोड़ी कंप्राइजर मिल जाती है लेकिन संडे में बहुत मेंगी होते हैं है यहां पर बहुत सारी जुतों के वराइटी थी यहां पर यूज वाले भ जुतों के भी बहुत सारी वराइटी थी यह वाले जुते थी थी त्री हंडर रुपीज में यहां पर लगाए वे थे इसके लावा कुसे कोला पूरी और बढ़ों के भी बहुत सारी जुतों की वराइटी थी और बहुत डिफरेंट पैसी पर होते हैं आपको बहुत अच् के लिए नहीं केलर में लेका शंवे मुझे पिंग कलर में थी बनाईटी ती और इनकी प्राइसिज भी बहुत मुनासिब थी हैं के यूज्डे जुन रूंची ती वह भुवायों जो राइटी फैसे के इस त्रफ चाहिए था वह बहुत अरी अच्छी ती जिएर यूजी ओ जिसमें आपके आपको सारे उप्षन से यसमें, brown white, beige, black, peach इस तरह के colors थे जिसे vibrant colors पर्पल, blue, pink इस तरह के colors जो थे वह थोड़े से कम थे और बचों के standards थे बहुत प्यारे पहरे थे यहां पर लेकिन prices यह ठीच थी इनकी भी पहुत हाई थी यजिसे white वाली हील थी बहुत अ सब चीजों के साथ आपको एक चीज मिलना थोड़ा सा मुश्किल ही होता है और प्रैसी जूती इनकी वह इस पर बहुत ही हाई थी यू किन से के तो इतनी ही उनकी दिमांड चल रही थी और बहुत ज्यादा प्रैसी थी है हम लोगों ने यहां पर काफी सारे जूते देखे काफी सारी शॉप्ट का हमने विजिट किया था यहां पर यह वली शॉप्ट में यह ट्रांस्पेरेंट वाला जूता बहुत अच्छा लगा था इ और प्रैसीज तोल्ड यूके असमान से बाते करी थी ओल्दो कि अब तो लंडे पर टेक्स्ट है वह खतम हो चुका है लेकिन यहां पर इनकी प्रैसीज यो थी वह भी तक हाई ही चल रही थी बच्छों के शूज और सैंडल्स अकर आप बहुत प्यारे थे मतलब अगर प्रैसीज बच्छों के शुका है वह खतम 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 है रताओी यो भी ही का हम्यों के वह खतम है वह खतम है तरै भल्स और जहां पी जो ट्रांसपेरेंट वाले शूस थे उनकी प्राइसिस जो थी वह बहुत ज्यादा थी क्योंकि आजकर डिमांड भी उसकी बहुत ज्यादा है सोसी के अकॉर्डिंग में लोगों ने प्राइसिस भी रखी में थी जिन लोगों को ब्रैंड्स का बहुत जदा नो पूरा सिर्फ जूतों का लेंज है वह डिसकावर करते हैं क्योंकि संडे मार्किट यह वाला जो यह काफी बड़ा है आपको एक दिन में आप पूरा घूमें तो आप मुश्किल से घूम सकते हैं क्योंकि आप ठक जाते हैं बहुत जादा और इतनी गर्मी भी हो रही थी औ आपको हर चीज देखते वही मैनेज करना पड़ता है तो अगर आपने संडे मार्किट से कभी कुछ लेना हो तो इसके लिए बेस्ट जो यही है कि आप घर से डिसाइड करके जाएं कि आपने लेना क्या है ताकि आप एक सेक्शन को प्रॉपरली एक्सप्लोर करके आपने जो चीज लेनी है वो ले अगर आपने रेंडम ली जाते है और आपको यह भी लेना है वो इन देने सोचके चले जाते हैं तो आपको इस तरह से कोई बीचीज अच्छी मिलती नहीं है और लगा दिया होँगा था मताब इनकी शॉप पर थ्रीहंडर्ड रुपीस की सेल थी हम आपको आगर जाके दिखाऊंगी और यह वाला जूता जो था यह भी बहुत अच्छा था ब्राउन कलर में उसकी प्राइस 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 प्लस ही बता रहे थे और उसे कम नहीं कर रहे थे यहां पर प्राइस जो थी है आज वह वाके में बहुत हाई थी क्योंकि यह ब्लंडा भी बहुत महेंगा हो गया है क्योंकि डॉलर का रिट बहुत उपर चला गया है मैंने यह जूता पहन के ट्राइ किया था और मुझे तो बहुत अच्छा लगा था और यह वाला फ्लाइड भी बहुत चला था लगा था लेकिन यह वाले जो शॉप के भाई थे वह शॉप पे थे ही नहीं सो वी डिडिंट बाई उसकी प्राइस का हमें बिल्कुल भी अंदाजा नहीं है कि वह कितने के थे हेज जी यहांपे बच्चों के सेक्शन में आई थी यहांपे बहुत सारे जुँटे थे जो के अच्छे थे अच्छा यहांपे जो न्यूवाले शॉप्स होते हैं यहांपे इकंलि वह भी उतनी ही कौंटर्टी मेइं फैशित आर नून्यवाली में भी आपको तो हील देखनी होगी संडे मार्केट में देन आपको यहां पर यूजड वाले में ही जाना पड़ेगा क्योंकि यहां पर इसी में मिलती है और यहां पर मैं एक और शॉप पर यहां देख रही थी कि शयद कोई कलर फुल सा जूता मिले लेकिन यही है कि मोस्ली यहां पर जो यहां पर चाहिए तो सब ब्लाक एधि जैसे कि यह प्लाटफर्म में हील थी और यह भी अच्छी थी लेकिन वही है कि हापे सब ब्लाक बेज रेड इस तरह के कालर्स थे जो आपको जादा यूज में आते हैं जो बहुती कौँ रेर जो कलर्स होते हैं जो क्या आप अवाइक आपाइक लग्हेंवानっぽ करता और राका जहरा है कि अरल सके भाइक बढ़ता ओमाज़ता है अंवा सके भाइक लाइक. आई! झाल झाल कि और हम यहां बच्चों की दुकान पर यह वाला जुटा जो था वह बहुत अच्छा लगा था इसकी कंडिशन जो थी वह 10 आउट आउट अफ 10 थी लेकिन इसकी जो प्राइस थी वह 1500 रुपीस थी और इसे वह कम बिल्कुल नहीं कर रहे थे अच्छा यहां पर कुछ जो पर यहां पर यहां पर मुझे जो अच्छा लगा था तो आई था ले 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 लेते हैं लेकिन इनोंने इसकी प्राइस बिल्कुल कम नहीं की यह वाला जुटा था इसके लिए ब्लाक जूता था इसके लिए 600 वो कह रहे थे and I was like 500 में दे दे लेकिन दे वर नाट रेड़ी सो हमने भी नहीं लिया और यह वाली हील में जब आची लग रही थी लेकिन इसके हील पर जो बीर्स थे वो मिसिंग थे सो इट वस नॉट अगूड ऑप्शन है अए झाल झाल कि बहुत सारी शाप्स देखने के बाद हम लोग एक शाप पर जहां पर सब कुछ जो था वो 300 रुपीज के था लेकिन यहां पर कुछ भी मुझे ऐसा लगा नहीं कि जिसके ओपर मैं 300 भी इंवेस्ट करती सो मैंने यहां से भी कुछ नहीं लिया था वैसे मैंने काफी सारा ए लेकिन वही है कि हैंपर सब कुछ बेसिक बेसिक ही था मुझे वाइबरेंट कलर जिस तरह के मैच आ रही थी वह यहां पर नहीं थी मुझे मिल रहे और डेफिरेंटली अपर साइस का भी बहुत सारा इशू होता है सो जी हमने बहुत सारा एक्सफ्लोर किया बहुत सारे जूते देखे बहुत इंजॉय भी किया हमने वीडियो भी बनाई लेकिन हैर शॉपिंग मैंने यहां से कुछ भी नहीं की थी बस मैंने अपने बेटे के लिए एक को जो खेड़ी थी वो ली थी और उसके अलावा से के हमने घूमा और काफी गर्मी भी थी और रश भी था और यहां पर आपको जगा जगा पर शूज जो हैं की काफी सारी वराइटी मिलती है यह ले नियू शूज थे और इनकी प्रैसी जो थी वो टूंटी फाइंड रूपीस थी और आफ्टर बार्गेनिंग आप इसको अधींग 2,000 रूपीस में करवा सकते हैं और से बहुत वहां इसे सारे कलर्स थे और बहुत अच्छे थे हैं यह अगर आप लोकल ब्रैंट्स टेया एं यह प्रापर ब्रैंट्स याप बिजाते हैं तो को फशोज रूटर पेन नहीं मिलते हैं और यहां पर हम एक शॉप घ जहां पर यह फ्लाइट नीक उनीक थे इनके श्टाय हो चे थे कंफ़टेबल भी बहुत यह बहुत प्यार ठाइब अन्रा यह जो प्रैस थी इन जूतों की यह जो थे बहूत प्यार जैएंड़ की चीजिट्ड आइ आए झाल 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 तो अगर आपका कोई मूड हो संडे मार्कित जा के विजिट करने का गो फोर एट और बच्रों को आइबल से कना साथ लेकर जाएं क्योंकि भूसता फिरना फिर ना होता है रश्वी बहुत जादा होता है तो बच्छों साथ अपढ़ ज्याता जाते हैं और थुरसा मुश्कि कर दो कर दो कर दो और गया है